पहला T20 मैच जीतने के बाद भी बांगलादेश की टीम क्यों दूसरा T20 मैच खेलने से पहले घबरा रही हैं यहाम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि पहला T20 मैच हारने के बाद कप्तान रोहिश्यर्मा ने दूसरे मैच के लिए खास तैयारी कर ली है पहले मैंच में रोहिश शर्मा से काफी उमीदे थी लेकिन वो जल्दी पवेलियन लोट गए थे जिससे पूरे स्टेडियम में सननाटा चागया था लेकिन आप दूसरे मैंच के लिए रोहिश शर्मा नेट पर जम कर प्रैक्टिस कर रहे हैं जिसे देखकर बांगलादेश की टीम के पसी ने छूट रहे हैं जिस तरह से रोहिश शर्मा ने नेट पर बैटिंग की है उसे देखकर तो यही लग रहा है कि दूसरे टीटवंटी मैच में रोहिश शर्मा का तुफान वापस लोटने वाला है इसके अलावा दूसरे टीटवंटी मैच में रोहिश शर्मा टीम में कुछ बदलाव करते भी नजराएंगे क्योंकि जिस तरह से पहले मैच में कोई भी युवा बल्लेवाज नहीं चला था टीम इंडिया के लिए बड़ी परेशानी का सफब है तो ऐसे में देखना होगा कल होने वाले दूसरे टीटवंटी मैच में रोहिश शर्मा कैसा खेल दिखाते हैं इस वीडियो पर आप भी अपनी राय दीजिए साथ ही आपके अपने चैनल हेडलाइन स्पोर्ट्स को भी सब्सक्राइब दीजिए